Hey guys welcome back to my another video so guys मैंने आपको ड्राइंग्स पोस्ट करने के साथ मुझे टैग करने बोला था इंस्टाग्राम में art review वाले वीडियो के लिए। So guys finally art review video आ चुका है, जो कि ये है। एंड गाइज़ जो भी आप ही लोग का ड्राइंग यहाँ पर मैं आपको दिखाऊँगा, जो भी नेसेसरी फीडबैक होगा वो दूँगा, ठीक है? सो इस वीडियो में एंड तक बने रहो गाइज़ एंड नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट मिलते हैं ड्राइंग से related drawing drawing video and all so guys इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड बिफोर की वीडियो स्टार्ट करें गाइज़ आज का जो शाउट आउट देना चाहूँगा तसिंदर एस तसिंदर काउ। सो गाइज़ इनके जो चैनल नहीं है एंड इंस्टाग्राम है जिनमें ये ड्राइंग पोस्ट करता है, ठीक है? सो चैनल नहीं है तो फिर क्या कर सकते हैं? बाकी guys let's see this video
so ये सबसे पहला आर्ट वर्क है रणवीर सिंह का। आई I mean mean, इसका नाम रणवीर सिंह है और इनकी एज जो बहुत कम है फ़िलहाल के लिए। बट गाइज़ उसके बेसिस पे ऑब्जर्वेशन इसका काफ़ी सही है। बट एक चीज़ आपको नहीं करना है कि आपको हाइपर रियलिस्टिक ड्राइंग अभी से नहीं ड्रॉ करना है। आपको आ, क्या बोल सकते हो उसको anatomy figure drawing still life light shade ये सबको समझना चाहिए बिगनर्स के हिसाब से। एंड आपके इस तरह से आप हाथ फ्री होगा। अदरवाइज़ जैसे आर्टवर्क से आपका सिर्फ़ ऑब्जर्वेशन पावर बढ़ेगा बट आप ड्रॉ सही से नहीं कर पाओगे। नेक्स्ट ड्राइंग है सलोनी आर्ट एंड इन्होंने गाइस काफ़ी सुंदर आर्टवर्क बनाया है जो कि लेटेस्ट मूवी है सिद्धार्थ मल्होत्रा का एंड उनके जो आर्ट ड्राइंग बनाए एक अलग स्टाइल में बनाए हैं बट काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। एक चीज़ आउटलाइन और ज़्यादा परफेक्ट होता तो काफ़ी और ज़्यादा सुंदर लगता बट स्टिल ये बहुत ही अच्छा लग रहा है, ठीक है। आउटलाइन भी बहुत हद तक मैच है बट स्टिल की और अच्छा हो सकता था। नेक्स्ट ड्राइंग है गाइज़ स्केच राज का एंड उन्होंने थ्री डी बनाने की कोशिश किया है। हैंड का ऊपर वाला पोर्शन तो ठीक है बट गाइस शेड में इवेंट तो किए हो बट एक चीज़ गलत किए हो कि एज जो उसके दिए बहुत ही शार्प दे दिए। एंड आपको ये करना चाहिए था कि जो आ, कोने में जो सेट पड़ रहा है उसको और ज़्यादा डीप करना चाहिए था एंड इवनली मिक्स होके लास्ट में आपको एंड होना चाहिए अच्छे से ब्लेंड होके ना कि शार्प इतने शार्प एंड नहीं होने चाहिए था।
So guys next drawing Sushant Singh Rajput को ड्रॉ किया है। नाम तो नहीं पता इनका, पर क्योंकि इन्हें टैग नहीं किया था इन्होंने, मुझे डायरेक्ट सेंड किया था एंड डायरेक्ट सेंड करने वाला का पता नहीं नाम नहीं रह पाता ना वहाँ पर। अगर टैग करते तो मैं पूरा स्क्रीनशॉट लेता, नाम के साथ भी आता। सो गाइस इन्होंने जो आउटलाइन बनाया प्रोपोर्शन काफ़ी ज़्यादा सही किया है बट स्टिल इन्होंने आउटलाइन में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम की है बट पता भी प, पता चल रहा है। एंड शेडिंग में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है प्रॉब्लम्स है। ट्यूटोरियल शायद उन्हें देखनी चाहिए अब और ज़्यादा एंड और ज़्यादा प्रैक्टिस करनी चाहिए शेड के ऊपर क्योंकि शेडिंग में ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स मुझे जहाँ तक नज़र आ रहा है।
सो गाइस जो नेक्स्ट ड्राइंग है वो है दुष्यंत वर्मा आर्ट का। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा सुंदर आर्ट वर्क बनाया है। जो शेड है वो भी काफ़ी ज़्यादा इवेन सॉफ्ट दिए हो एंड जहाँ पर हाईलाइट्स देना चाहिए वहाँ हाईलाइट्स दिए हो, जहाँ शेड देना चाहिए शेड दिए हो एंड हेयर्स भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर है। सो मैं इस वर्क को कह सकता हूँ गाइस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आउटलाइन भी काफ़ी परफेक्ट है। So it's a nice work guys, ऐसे ही वर्क करते रहो। नेक्स्ट आर्ट वर्क गाइस पता नहीं और ग्रिड से बनाया पर पूरा कंप्लीट नहीं किया है और मुझे लगता है इसमें और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए। और अभी और ये यहाँ पर मैंने कंप्लीट इनकम्प्लीट था फिर भी ले लिया, बट नेक्स्ट टाइम से अगर इनकम्प्लीट आर्ट वर्क रहेगा तो रिव्यू में मैं नहीं लूँगा, क्योंकि इस तरह से मैं भी कंप्लीट रिव्यू कैसे करूँ उससे। नेक्स्ट जो ड्राइंग है गाइज वो कलर क्रिएशन का है। एंड गाइज इन्होंने मैं इनके जो भी ड्राइंग पहले ही रिव्यू में भेजे थे और बाकी सारे देखे हैं, काफ़ी ज़्यादा सुंदर सुंदर आर्ट वर्क है जो भी रिव्यू में दिए हैं अभी तक। जैसे पहले कलर पेंसिल से ड्रॉ किया हुआ था और वो भी काफ़ी सुंदर था एंड ये वाला वर्क भी काफ़ी अच्छा लग रहा है पेंसिल से। सो मैं एक चीज़ कह सकता हूँ, बस इस तरह से काम करते रहो, काफ़ी अच्छे वर्क हैं आपके।
सो गाइस नेक्स्ट ड्राइंग है सिद्धार्थ आर्ट एंड इन्होंने इस तरह से बनाया, आउटलाइन से कुछ ड्राइंग बनाया, पेन से स्केच किया हुआ। सो गाइस मैं कहना चाहूँगा कि अगर ड्राइंग करते हो थोड़ा इफोर्ट करके किया करो और पिक भी सही से किया क्लिक करो ताकि मैं देख पाऊँ सही से। एंड नेक्स्ट जो ड्राइंग है गाइस निखिल आर्ट क्राफ्ट का। सो, ये गाइस एक रियलिटी शो का सिंगर्स एंड काफ़ी अच्छे से इन्होंने ड्रॉ किया है। एक चीज़ कि इसमें फीचर्स सारे पता चल रहा है कि कौन कौन है ये पता चल रहा है, बट स्टिल इनकी जो कलरिंग है वो उतनी अच्छी से नहीं आ पाया है, क्योंकि अभी बहुत इम्प्रूवमेंट में ज़रूरत है कलरिंग में, शेड जो डाले हो एंड एवरीथिंग, क्योंकि अपने शेड उतनी अच्छी से ऑप्ट नहीं कर पाए। यहाँ पर पूरा प्लेन प्लेन लग रहा है फेस कार्टून की तरह से। सो इन यहाँ पर बहुत इम्प्रूवमेंट का ज़रूरत है, ठीक है। सो नेक्स्ट ड्राइंग है गाइज अमर मंडल आर्ट। इन्होंने नीरज चोपड़ा का ड्राइंग बनाया है, ठीक है, जो कि जेवलिन थ्रो करते हुए सीन है। यहाँ पर शेडिंग जो है काफ़ी ज़्यादा रफ हो रहा है गाइज, वो चीज़ आपको बहुत केयरफुली देना पड़ेगा और अच्छे से। बाकी टी शर्ट का कलरिंग काफ़ी अच्छे से किए हो, लेकिन जो पेंसिल से शेडिंग किए हो वो थोड़ा रफ है और ज़्यादा स्मूथ हो सकता था। एंड आउटलाइन आउटलाइन में भी बहुत प्रॉब्लम्स है। नेक्स्ट ड्राइंग है गाइस सोहन आर्ट क्लब का और इन्होंने एक ड्राइंग बनाया है जो कि शेडिंग काफ़ी अच्छी है बट यहाँ पर जो शर्ट ड्रॉ की है वहाँ पर कैसे अजीब सा वाइट छोड़े हो, वो सही नहीं बना रहा है यहाँ पर। तो और बहुत ही ज़्यादा डिप कर दिए हो शर्ट, बिल्कुल ब्लैक ही पेचेस मार दिए हो। तो इस तरह से शर्ट आपको नहीं करना है, शर्ट को थोड़ा अच्छे से ऑब्जर्व करना है एंड उसको देना है, क्योंकि अगर बना ही रहे हो तो थोड़ा एफर्ट के साथ बनाओ, ताकि या फिर अगर नहीं बनाना है तो फिर और भी ज़्यादा रफ में बनाओ, चार पाँच बनाओ डेली, ये होता है, ठीक है। और नेक्स्ट ड्राइंग है गाइस रेहान आर्ट का। इन्होंने एक अलग स्टाइल में बनाया है, एक अलग ही टाइप का ड्राइंग एंड काफ़ी ज़्यादा सुंदर आर्ट वर्क है ऐसा। अगर आप इस ऐसे आर्ट वर्क को समझते हो तो बहुत ही अच्छा लगेगा आपको अगर इस तरह से ड्रॉ करते हो तो, क्योंकि ये ऐसा ड्रॉ भी कर पाना सबकी बस की बात नहीं है। सिर्फ इस तरह से ड्रॉ करके कोई चीज़ मिला देना फेस वगैरह ये भी ऑब्जर्वेशन का पावर है ना, अपना क्रिएटिविटी है। सो काफ़ी अच्छा आर्ट वर्क है ये। और नेक्स्ट जो ड्राइंग है गाइस सुमित पंडित आर्ट। इन्होंने गाइस जो क्रिस्टियानो रोनाल्डो का ड्राइंग बनाया उसमें आउटलाइन तो प्रोपोर्शन सही है, पर शेडिंग काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ है। शेडिंग में बहुत इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है यहाँ पर। एंड एक अलग भी स्टाइल होता है ड्राइंग का, जैसे आर्टिस्टिक वे, तो उस तरह से अगर आप करने की कोशिश किए हो तो काफ़ी अच्छा है। पर आप जैसा प्रेफरेंस में है वैसा मिलाने की कोशिश किए हो तो फिर उतनी अच्छी आर्ट वर्क नहीं है, ठीक है। एंड गाइज मैं अगर अच्छी आर्ट वर्क नहीं बोल रहा हूँ तो प्लीज़ बी ऑनेस्ट कि मैं अपने जो भी रिव्यू दे रहा हूँ ऑनेस्टली कर रहा हूँ, मैं किसी को ख़राब या अच्छा नहीं बोल रहा हूँ। मैं जस्ट बोलना चाह रहा हूँ कि आपको इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए वहाँ जहाँ पर वहाँ मैं बता दे रहा हूँ। नेक्स्ट ड्राइंग है गाइज अरविंद ठाकुर एंड इन्होंने लिफ्ट का ड्राइंग बनाया है, बिल्कुल ओपेक टेक्निक यूज़ कर दिया है। मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पर ओपेक टेक्निक यूज़ करना चाहिए। अगर आप ट्रांसपेरेंसी टेक्निक यूज़ करते तो और ज़्यादा अच्छे से आर्ट वर्क हो पाता है यहाँ पर। पर आपने क्या किया है, पूरी ओपेक टेक्निक उठा के धर दी है, तो यहाँ पर लिफ्ट कहाँ कहाँ है किस तरह से पता नहीं चल रहा। नेक्स्ट ड्राइंग है गाइस स्नेहा दत्ता का, इन्होंने मदर टेरेसा का ड्राइंग किया है और यहाँ पर भी इम्प्रूवमेंट का ज़रूरत है। जो भी आपने बैकग्राउंड दिया है वो बैकग्राउंड भी और अच्छा ज़्यादा इवन और डार्क दे सकते थे, और साइड में जो ये जो दी, दी है वो बैकग्राउंड वो दोनों मैच नहीं कर रहा है, सो वो चीज़ होना चाहिए। नेक्स्ट ड्राइंग है गाइस फिर से सुमित पंडित आर्ट का। इन्होंने जो साउथ का एक्टर है, जो कॉमेडियन एक्टर है, उनकी ड्राइंग बनाया है। और यहाँ फिर से मैं बता रहा हूँ कि शेडिंग में और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। हो सकता है आप अपने व्यू से देखो तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि मुझे भी लगता था जब मैं ड्रॉ करता था शुरू में, बट अभी वो सारे आर्ट वर्क देखता हूँ तो हँसी लगता है कि क्या मैं सच में इस तरह से ड्रॉ करता था। तो इस तरह से टाइम के साथ विजन चेंज होता है, सो मुझे लगता है कि थोड़ा इम्प्रूवमेंट का ज़रूरत। सो गाइज नेक्स्ट जो ड्राइंग है वो है जेनेट्री आर्ट वर्ल्ड, और इन्होंने एक लैंडस्केप ड्राइंग किया है जो कि पर्वत पहाड़ ये सब दिखाया गया है, बट और अच्छी लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। उधर जो पीछे वाला जो डार्क साइड दिए हुए हैं एंड इधर जब लाइट पड़ रहा है जहाँ पर, उसको भी अच्छे से ऑप्ट किया तो ये काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अपने ब्लैक एंड वाइट में किया कंप्लीट।
सो ब्लैक एंड वाइट में भी करना एक बहुत मुश्किल हो जाता है किसी लैंडस्केप ड्राइंग को, और आपने बहुत ही अच्छी तरीके से किया है। So it's a nice work. So guys next जो ड्राइंग है वो है art by Ankit again guys. So to be honest मैं एक चीज़ कह सकता हूँ, यहाँ पर जो आउटलाइन है वो ज़्यादा परफेक्ट होना चाहिए, uh, उतनी अच्छे से नहीं हो पाया आउटलाइन, जो कि पिछले आपने ड्राइंग अभी देखा है, देखा जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा आउटलाइन था। बट एक चीज़ है कि शेड, शेड काफ़ी अच्छा स्मूथ किए हो, वो चीज़ का मैं सच में तारीफ़ करता हूँ। बट और बैकग्राउंड भी काफ़ी सुंदर से इवेंट ब्लेंड किए हो, तो वो चीज़ सही है। बट यहाँ पर आउटलाइन में मिस्टेक। नेक्स्ट ड्राइंग है डायमंड आर्ट का। इन्होंने कलर पेंसिल से एक सिंगर जो पंजाबी सिंगर है उनकी ड्राइंग बनाया है। और यहाँ पर मैं मेजर प्रॉब्लम्स में बताऊँगा इस जो तिथ इन्होंने किया है वो बीच में जो लाइन लाइन से दे दिया है वो नहीं देना चाहिए, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा वर्ड ऑड बना देता है ड्राइंग को, एकदम कार्टूनिस्ट से भी ख़त्म बना देता है ना। तो इस तरह से आपको बीच में जो लाइन दिए दे, दे रखे हो वो नहीं देना है। ऐसा लग रहा है कि दांत के बीच में गैप गैप टाइप का है उस तरह से। सो नेक्स्ट ड्राइंग है एज आर्ट बाय अंकित। यहाँ पर देखो गाइज काफ़ी ज़्यादा अच्छा इन्होंने बैकग्राउंड जो किया है काफ़ी इवन और ब्लैकिश किया है, काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। जो आगे वाला पोर्शन है जो दोनों भी बनाए हो कपल्स के, तो वो उभर के आ रहा है, ठीक है, वो बहुत अच्छा है। इन्होंने जो पोस्ट किया, पोस्ट करने का तरीका भी बहुत अच्छा है। सो, इस तरह से आपको करना चाहिए, बट फेस में शेडिंग में और ज़्यादा इम्प्रूव करना पड़ेगा यहाँ पर इसमें। सो नेक्स्ट ड्राइंग है is Aman K S art. इन्होंने सौरभ जोशी भैया को ड्रॉ किया है। अब मुझे लगता है काफ़ी सही आर्ट वर्क है। आउटलाइन थोड़ी होनी चाहिए परफेक्ट और अच्छा, तो ये काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगता। बाय द वे बहुत अच्छा आर्ट वर्क है अमन, ऐसे ड्रॉ करते रहो। सो आज नेक्स्ट ड्राइंग है जतिन का आर्ट का, और इन्होंने काफ़ी अच्छे से ड्रॉ किया है शेड एंड ऑल, ठीक है। बट यहाँ पर गले गला के पास जो है थोड़ा शेडिंग में और ज़्यादा टाइम देना चाहिए था। एंड जो अपने एंड में जो छोड़े हो थोड़ा थोड़ा पोर्शन करके, वो भी काफ़ी अच्छी लग रहा है एक अलग स्टाइल में। सो काफ़ी अच्छा आर्ट वर्क है, ऐसे ही करते रहो। सो गाइज जो नेक्स्ट ड्राइंग है वो है डायमंड आर्ट का अगेन फिर से। सो इन्होंने ऑयल पेस्टल से ड्रॉ किया है श्री कृष्ण का जो संजू आर्ट चैनल पे जो कंपटीशन चल रहा है वही रेफरेंस पिक को। सो, इन्होंने जो यहाँ पर डिटेलिंग जो होता है ऑयल पेस्टल से करना बहुत टफ होता है, उनके बेसिस पे काफ़ी अच्छा लग रहा है। बट और अगर कोशिश करते तो और अच्छे से हो पाता। आउटलाइन मैन यहाँ पर मेजर डिस्टर्ब यहाँ पर कर रहा है, आउटलाइन आउटलाइन और परफेक्ट होना चाहिए था। मैं मानता हूँ कि ऑयल पेस्टल से डिटेलिंग थोड़ा टफ है, बट आउटलाइन तो हो सकती थी और परफेक्ट। और यहाँ पर नेक्स्ट ड्राइंग है गाइज आर्ट बाय धर्मेश, और इन्होंने भी सेम ड्राइंग को किया है, बट यहाँ पर आउटलाइन फिर से उतनी अच्छी सही से नहीं किए हो एंड शेडिंग में भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम किए हो। जो नेकलेस ड्रॉ किए हो और उसमें भी काफ़ी घिच पीच सा कर दिए हो, ठीक है? तो वो चीज़ें नहीं होना चाहिए एंड ऊपर में जो पगड़ी पहनाए हो, वो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब किए हो। सो ओवरऑल आपको शेडिंग और कलर अप्लाइंग में प्रैक्टिस करनी चाहिए, वो चीज़ मुझे बहुत डिस्टर्ब दिख रहा है यहाँ पर। एंड नेक्स्ट ड्राइंग है गाइस ब्रिलियंट पेंसिल का और इनके जो भी आर्ट वर्क अभी तक रिव्यू किए सारे अच्छे अच्छे आर्ट वर्क था और ये वाला भी काफ़ी अच्छा है। इनफैक्ट जो इसकी डिटेलिंग होती है काफ़ी क्लियर क्लियर ड्राइंग करते हो। बस एक चीज़ है कि आप और ज़्यादा से मैच अच्छे से करा पर करा सकते थे फीचर फीचर्स को। तो वो चीज़ आपको और अच्छे से करनी चाहिए थे। बाकी जो आप आर्ट वर्क बनाते हो काफ़ी ज़्यादा क्लियर होता है। बट और ज़्यादा मैच हो और क्लियर के साथ मैच हो तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर होगा। सो नेक्स्ट ड्राइंग है गाइस स्केचिंग विथ पैशन और इनके जो, इन्होंने जो पहले तो पोस्ट अपलोड किया है, वो बहुत ही अच्छे तरीके से अपलोड किए हो। सो वो चीज़ है। बाकी आप अगर थोड़ा और सीधा करके अपलोड करते तो और अच्छा लगता। एंड बैकग्राउंड भी काफ़ी सुंदर है आपका जिसके साथ पेपर जो है वाइट पेपर हाईलाइट्स हो रहा है और ड्राइंग भी शेडिंग में थोड़ा प्रॉब्लम्स है। एंड नेक्स्ट जो ड्राइंग है गाइस जेनिट्री आर्ट वर्क फिर से। एंड गाइज़ मैं इनकी इस आर्ट वर्क का काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ करना चाहूँगा गाइज़ बहुत ही अच्छा आर्ट वर्क है मतलब जस्ट वाव ये वर्क जस्ट वाव है गाइज़ क्योंकि इस तरह के आर्ट वर्क करना बहुत ही आ, मुश्किल भी होता है और उसके हाथ हाथ जो है फ्री होना चाहिए आपके एंड वो प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है। एंड ऐसे में आर्ट वर्क जो विजय विश्वाल सर करते हैं सो ये आर्ट वर्क काफ़ी ज़्यादा सुंदर था। नेक्स्ट ड्राइंग है guys again art by Dharmesh का और इन्होंने सेम सुशांत सिंह राजपूत का ड्राइंग बनाया है, ठीक है। और यहाँ पर शेडिंग में प्रॉब्लम है हेयर्स जो कि वो लग, लग रहा है बहुत मोटा मोटा हेयर्स है मतलब हेयर्स भी थोड़ा और अच्छे से हो सकता था। जो सो वो चीज़ है। आउटलाइन काफ़ी सही है काफ़ी हद तक सही है बट शेडिंग में बहुत मेजर प्रॉब्लम जो शेडिंग में है। सो गाइज़ जो नेक्स्ट ड्राइंग है फिर से डायमंड आर्ट का और इन्होंने जो कलर अप्लाई किया है वो कलर भी थोड़ा अप्लाई लेयरिंग नहीं किया है मुझे लगता है। इन्होंने डायरेक्ट कलर अप्लाई कर दिया मिक्स किया। तो आपको लेयर बाय लेयर जाते तो ऐसा आर्ट वर्क आपका नहीं होता और ज़्यादा मस्त लगता देखने में रियलिस्टिक लगता बट वो उतना ये जो ड्राइंग है उतना अच्छे से नहीं लग रहा। आपके आर्ट वर्क में जो भी आउटलाइन है वो भी उतना परफेक्ट नहीं है सो वो इम्प्रूव कर। So guys next and last drawing है अरविंद ठाकुर का अगेन। सो गाइज़ ये ड्राइंग मैंने कहीं देखा है एंड यस कैम्बार्ट ड्राइंग में जो है कैम्बार्ट चैनल है। और उसके चैनल पे मैंने देखा है वीडियो और ऐसे वाला ड्राइंग। सो मुझे लगता है कि और परफेक्ट हो सकता था ये वाला, पर आपको आपने पहले से प्लानिंग नहीं किया इस ड्राइंग के लिए। आप जब भी ऐसे ड्राइंग करते हो तो आपको पहले से प्लानिंग कलर प्लानिंग करना पड़ता है, वो नहीं किया, जिसके कारण बाद में जाके आपने सही से डिटेल नहीं दे पाया।
सो गाइस जिसके भी आर्ट वर्क इस वीडियो में नहीं आ पाया वो पार्ट टू में आपका लेके आऊँगा, क्योंकि बहुत सारे आर्ट वर्क था तो एक वीडियो में लाना बहुत मुश्किल था, बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है एंड आप लोग नहीं देखते, एंड दैट्स वाई मैं दो पार्ट में डिवाइड करके बना रहा हूँ। और ये फर्स्ट पार्ट था, सेकंड पार्ट में जिसके आर्ट वर्क छूट गए हैं वो कमेंट कर ही देना कि किसके किसके छूट गए हैं। बाकी अब जितने बहुत सारे भी छूटे हुए हैं उनके सारे ले कवर करके मैं नेक्स्ट पार्ट में बनाऊँगा। सो गाइज आपको अगर पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय।